अभी तक हमने क्या क्या कर लिया एक बार फटाफट बता देते हैं। हमने कर लिया अभी तक leverage के अंदर क्या, leverage हमारे तीन टाइप के होते हैं, operating leverage, financial leverage और combined leverage. operating leverage के अंदर दो तरीके के फॉर्मूले हो सकते हैं, एक चेंज वाला और एक बिना चेंज वाला। फाइनेंसिंग leverage के भी चेंज वाले और बिना चेंज वाले, और combined leverage के भी वही सेम है। operating leverage का फॉर्मूला होता है contribution divided by EBIT, financial का ईबीआईटी अपॉन में ईबीटी और कंबाइंड का contribution divided by EBIT. Question कितने टाइप के हो सकते हैं इसके अंदर, एक हो सकता है सिंपल क्वेश्चन, एक हो सकता है ईबीआईटी डबल हो जाए, सेल्स कितने परसेंट इंक्रीज होगा, या हो सकता है हमारा ईपीएस कि, कितने परसेंट इंक्रीज होगा। तो इसी टाइप के क्वेश्चन जो थे हमने देखे हैं। और एक ब्रेक इवन पॉइंट पीवीआर वाले भी कुछ पॉइंट्स आए थे। अब एक और न्यू क्वेश्चन यहाँ पे देता है आपको टोटल एसेट टर्नओवर रेशो। तो टोटल एसेट टर्नओवर रेशो क्या फॉर्मूला होता है, एसेट टर्नओवर, अगर हम एसेट टर्नओवर की बात करें, एसेट, तो एसेट टर्नओवर रेशो का फॉर्मूला होता है सेल्स अपॉन में टोटल एसेट, ठीक है। अब ये टोटल एसेट्स और सेल्स, सेल्स निकालने के लिए सिर्फ काम आएगा ये। और फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट दे दिया, मैंने बताया था ना फिक्स ऑपरेटिंग कॉस्ट का मतलब क्या है, फिक्स कॉस्ट है ये, यानी क्वेश्चन में फिक्स कॉस्ट भी पता है। वेरिएबल कॉस्ट दे दिया रेशो, तो वेरिएबल कॉस्ट रेशो है तो कंट्रीब्यूशन रेशो भी निकाल सकते हैं। The income tax rate thirty percent, calculate for company different type of leverage. तो डिफरेंट टाइप ऑफ leverage में कितने होते हैं, तीन ही होते हैं, ऑपरेटिंग, फाइनेंसिंग और कंबाइन। इसके आगे डिग्री वर्ड लगा होता है। अगर फेस वैल्यू शेयर का हमारा ये है तो हमें ये दे रखा है तीन, तो थ्री बाय वन मान लो इसको, is equal to sales नहीं पता हमें, सेल्स नहीं पता तो निकाल लेंगे। अब टोटल एसेट्स, चाहे आप ये मान लो टोटल, चाहे आप ये मान लो total, total assets is equal to liability होता है, तो दो लाख, दो लाख ये है। तो हमारा यहाँ पे सेल्स निकल गया सर, that is छह लाख, माइनस क्या करते हैं इसमें से वेरिएबल कॉस्ट, फिर क्या आता है हमारा कंट्रीब्यूशन, फिर क्या माइनस करते हैं फिक्स कॉस्ट, फिर क्या आता है ईबीआईटी। तो हमें वेरिएबल कॉस्ट नहीं पता, लेकिन कंट्रीब्यूशन का हमें ratio, variable operating cost ratio दे दिया वेरिएबल का, तो छह का सिक्स फोर्टी परसेंट, तो कितने हो जाएंगे? 2.4 लाख। तो कंट्रीब्यूशन आ गया कितने? 3.6 लाख। फिक्स कॉस्ट क्वेश्चन में कह रहा है 1 लाख, तो ये निकल गया हमारा 2.6 लाख। इसमें माइनस क्या कर दो, इंटरेस्ट। इंटरेस्ट के लिए चाहिए लोन, तो लोन आपको यहाँ मिल गया और इसके ऊपर इंटरेस्ट निकालोगे तो that is 8,000, बहुत बड़ा कमाया है 8, तो क्या आ गया 252। इसके आगे की कहानी यहाँ पे ये आ गया EBT, that is आ गया 252। मैंने फॉर्मेट में नहीं किया, आपने फॉर्मेट में ही करना है, ठीक है ना। माइनस कर देंगे टैक्स, टैक्स कितना दे रखा है आपका 30%। Different type of leverage and the face value. वैसे सिर्फ leverage बोला है डिफरेंट टाइप, तो टैक्स का कोई मतलब बनता नहीं है, हमें यहीं पे स्टॉप हो जाना चाहिए। अगर ईपीएस बोलता तो हमें टैक्स का काम पड़ता, ठीक है।
Seventy five six
75 600, इसमें से माइनस कर दो
one seventy nine
170 400, ये हो गया जी खत्म। आगे बढ़ जाएं, अब पूछा गया डीओएल, पूछा गया डीएफएल, तो डीओएल क्या होगा, कंट्रीब्यूशन ईबीआईटी, तो ये हो जाएगा हमारा 3.6 लाख डिवाइडेड बाय 2.6 लाख,
one point
1.38 लगा दिया। डीएफएल, डीएफएल हो जाएगा हमारा EBIT 2.6 divided by 252, 2.52,
one point zero
0 3 1। अब डीसीएल निकालने के लिए दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, क्या आ जाएगा
one one point four two
428। तो ये आ गया हमारा टोटल मिला के तीनों का तीनों। मैंने एक छोटा सा रख दिया था, वैसे आप खुद भी करते इसको तो आपको समझ में आ जाता। चलिए, तो होपफुली आपको ये समझ में आ गया होगा। तो ऑलमोस्ट मैंने कहा था आज चैप्टर ये एंड ही होगा, और प्रैक्टिकल प्रॉब्लम देखता हूँ मैंने लगाए कि नहीं लगाए। ये भी हो गया क्लास में, ये भी हो गया, तो ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन कर लिए हमने। एक क्वेश्चन ये दिया मैंने होमवर्क में, हो गया था आप सभी का, या किसी का डाउट है तो बता दीजिए। और जो बच्चे नए हैं उन सभी स्टूडेंट को कहना चाहूँगा, आप पिछली क्लासेस देखेंगे तभी समझ में आएगा। आप डायरेक्ट वीडियो देखेंगे ना तो आपको लगेगा कि सर पता नहीं कैसे पढ़ा रहे हैं, समझ में क्यों नहीं आ रहा मुझे। आपको पहले से वीडियो देखोगे तो लगेगा कि सर ये क्यों पढ़ा रहे हैं, ये तो हम खुद ही कर लेंगे। यस सर, आयुषी का कहना है सर डन। अरे आज रिकॉर्ड करना भूल गए, चलो लाइव से उठाना पड़ेगा। नहीं चलो चालू है रिकॉर्ड तो, नो डाउट सर।
fourteen
9, अब 9 में मैंने क्यों बोला था, रोका था क्या किसी वजह से?
हाँ होमवर्क दिया।
हो गया नाइन नाइन में बताइए डाउट।
हो जाएगा। हमें होमवर्क दिया था।
हाँ तो ये हो जाएगा, आउटपुट दे रखा है। नाइन में किसी बच्चे का डाउट? नो। आयुषी का कहना है यस सर। अब आयुषी हो गया है या फिर डाउट है इसमें? हो गया है, नो डाउट, ओके। कैपिटल ला सर, कैपिटल ले आए करेंगे, क्या कह रहे हैं? कैपिटल लिया करेंगे। कैपिटल का कोई रोल ही नहीं है यहाँ पे, तो हमारे कहीं भी कैपिटल का रोल नहीं होता। कैपिटल का बस एक ही जगह रोल आएगा जब ईपीएस पूछ ले, क्योंकि हमें वहाँ से नंबर ऑफ शेयर्स निकाल के डिवाइड करना होगा, अदरवाइज कोई रोल नहीं है। ओके, ये हो गया था, ये हो गया, ये हो गया। अब ये फोर्टीन करवाना है, नहीं हुआ, बताइए हुआ या नहीं हुआ? चलिए देखते हैं। अब मजे की बात देखो, हम जो बनाते थे ये बना के दे रहा है, हमारा काम आसान कर दिया। कहता है using the concept of financial leverage by what percentage change in taxable income increase EBIT if six percent. कहता है कि using the concept of financial leverage, financial leverage के कॉन्सेप्ट को यूज करके by what percentage change will be taxable income. अब टैक्सेबल इनकम का मतलब पता है क्या होता है? ईबीटी। टैक्सेबल इनकम क्या होता है? इन आपका क्या कहता है इंक्रीज बाय सिक्स परसेंट। अगर ईबीटी आपका सिक्स परसेंट इंक्रीज हो जाए तो क्या परसेंटेज चेंज होगा टैक्सेबल इनकम में? टैक्सेबल इनकम में क्या परसेंटेज, इसने खुद भी दी इफ, अच्छा ईबीआईटी है, मैंने ईबीटी बोला।
ईबीआईटी इंक्रीज करना है।
टैक्सेबल इनकम कह रहा है by what percentage will be taxable income increase. हाँ ठीक है, ईबीआईटी अगर बढ़ जाए, यानी कहना चाहता है कि भैया ये ईबीआईटी बढ़ जाए, कितने बढ़ जाए? छह परसेंट, तो हमारा ईपीएस कितना बढ़ेगा? पहले क्वेश्चन समझो, ईपीएस कितना बढ़ेगा। तो मैं इसको ना थोड़ा सा पहले लॉन्ग और फिर शॉर्ट भी कर दूँगा, मैं दोनों डेटा ले लेता हूं आपको समझाने के लिए।
करंट में आपको सेल्स दे रहा है वो कितने का है, दो लाख, माइनस वीसी क्या बता रहा है साठ हजार, कंट्रीब्यूशन आ गया वन फोर्टी, ये आ गया contribution, minus fix cost one lakh एक लाख, ईबीआईटी आ गया चालीस हजार ईबीआईटी, इंटरेस्ट क्या है माइनस इंटरेस्ट पाँच हजार, तो कितने बचे, यहीं तक दे रखा है। अब कहता है कि अगर हमारा ईबीआईटी छह परसेंट बढ़ जाए तो छह परसेंट बढ़ाओ तो कितने, चौबीस सौ, तो ये बयालीस छह सौ, छह परसेंट बढ़ गया, तो इंटरेस्ट तो पाँच हजार वही रहेगा, चौबीस सौ आएगा, ये चार आएगा, है ना,
Thirty seven four hundred.
Thirty seven. तो भैया इसमें कितना बदलाव हुआ, तो एक तो सिंपल सा तरीका हमारे पास है ही अवेलेबल, फोर हंड्रेड। चलो यहाँ डी यू एल भी निकाल लेते हैं, डी एफ एल भी निकाल लेते हैं और डी सी एल भी निकाल लेते हैं। बताओ डी यू एल क्या होगा, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाई करो, एक चालीस डिवाइडेड बाई चालीस, कैलकुलेटर भाई लेके आया करो, थ्री पॉइंट फाइव। डी एफ एल क्या होगा, चालीस डिवाइडेड बाई पैंतीस, वन पॉइंट वन फोर, चालीस डिवाइड पैंतीस होगा ना, और कंबाइन क्या होगा, थ्री पॉइंट फाइव इंटू में वन पॉइंट वन फोर। ये मैं ऐसे बोला नहीं है निकालने को, लेकिन मैंने निकाल लिया, नाइन नाइन यानी चार आ गया, ठीक है। अब सर अगर मैं परसेंटेज चेंज की बात कर रहा हूं तो इसमें कितना डिफरेंस आया, तो पैंतीस चौबीस सौ का डिफरेंस आया सिर्फ, यानी छह परसेंट ही डिफरेंस आएगा मेरे हिसाब से। पैंतीस हजार से डिवाइड करो इंटू हंड्रेड, ये six percent, six point eight percent हो गया। कितने परसेंट हो गया, सिक्स पॉइंट एट।
One point one three है।
क्या
नए वाले का।
नए वाला तो निकाल नहीं रहे, अभी पुराने निकाल रहे हैं। अब सवाल कहता है financial leverage का सहारा लो और फिर बताओ, तो financial leverage क्या है,
सिक्स पॉइंट एट ये चेंजिंग इन
चेंज इन ईपीएस है ना। अब हमारा डीएफएल क्या है, बोल रहा है financial leverage. अब चेंज इन ईपीएस जब financial leverage को बोला जाए तो आप सिंपल सा देखो, आपका हो सकता है परसेंटेज चेंज इन ईपीएस, मैं फॉर्मूला ही बना देता हूं, परसेंटेज चेंज इन ईपीएस क्या बोलता है formula, percentage change in E B I T, अरे हालांकि ये फॉर्मूला पहले लिख चुके हैं हम, percentage change in EBIT into में डीएफएल, यही होता है ना?
Sales.
नहीं मैंने उल्टा तो नहीं लिख दिया, एक मिनट, ये जगह कम पड़ गया, एक मिनट रुको।
जो चेंज हुआ वो फिर base multiply
percentage change in EBIT
फिर बेस जो भी अमाउंट
into में डीएफएल, एक ये भी फॉर्मूला लिखवाया था। तो अब बताओ ईबीआईटी में कितने परसेंट चेंज है, 6, और डीएफएल 1.14, तो ये भी आ जाएगा आपका 6.87, जो भी आएगा यही आ जाएगा। लास्ट क्लास में लिखवाया फॉर्मूला देखो, ठीक है। सेकंड कहता है using the concept of operating leverage if EBIT increase by 10% increase in the sales. तो जब हम इसकी बात करते हैं तो क्या यूज करते हैं, operating leverage. तो हमें क्या करना होगा, 10 से operating leverage को मल्टीप्लाई करना होगा, आंसर आएगा 35%। या तो आप पूरा ऐसे करके चेंज करके देख लो, मैं इसका पूरा टेबल भी बना देता हूं। तो भैया ये कितना हो जाएगा, ये 1 लाख ही रहेगा, और ये कितना रहेगा हमारा, आ, 42 और 1, तो ये आ जाएगा एक बयालीस चार सौ, एक बयालीस चार सौ। कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज निकाल लेना, उससे ऊपर पहुंच जाओगे आप, ठीक है। तीसरा कहता है using the concept of leverage by what percentage will be taxable income increase if sales. अब देखो टैक्सेबल इनकम और सेल्स यानी बहुत ऊपर पहुंच गया, तो अब combined leverage का सहारा लेना पड़ेगा। तो यहां पे फॉर्मूला बन जाएगा, अगर आपको टैक्सेबल इनकम और सेल्स आ जाए तो सेल्स यहां है, टैक्सेबल इनकम यहां है, तो इनके बीच का तो भाई कंबाइन ही करना पड़ेगा ना, तो combined leverage का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा और फिर उस हिसाब से हो जाएगा। तो combined leverage का फॉर्मूला लगा दीजिए, यानी 6 इंटू में परसेंटेज में बता देता हूं क्या पूछा है, percentage change in, verify also result view in the above figure. Verify तो हम वेरीफाई कर ही रहे हैं। Taxable income increase if sales increase by taxable income. Taxable income क्या होता है, percentage change in E P EBT, EBT is equal to percentage change in, क्या बढ़ाया इसने, सेल्स इनटू डीसीएल। तो 6, हाँ 4 ही आ जाएगा ना, 24%। आंसर चेक कर लो, 9 9 है वो एक दो करके।
24। अब कहता है ऑल्सो वेरीफाई द फिगर, तो वेरीफाई कैसे करोगे? ये टेबल बनाओगे, फिर डिफरेंस लोगे और फिर आपका आ जाएगा। और ऐसे परसेंटेज चेंज आपको पता ही चल गया, 24% बढ़ा देना आप। और वैसे भी देखो तो क्या कहता है, व्हाट इज द परसेंटेज, हमने ईपीएस निकाला, ईपीएस 24% बढ़ जाएगा वो तो 35।
ये नहीं कर सकते ईबीआईटी को इंक्रीज कर दे
मेन टैक्सेबल इनकम हमारा ईबीटी
टैक्सेबल इनकम ईबीटी मतलब जिसके ऊपर आप टैक्स लगाने को तैयार हो, तो आप इस पे तो टैक्स लगाने को तैयार हो नहीं, आप इसी पे टैक्स लगाने को तैयार हो ना, टैक्सेबल इनकम ये हो जाएगा। और ये हो जाएगा ऑपरेटिंग इनकम, इसको बोलेंगे हम ऑपरेटिंग इनकम और इसको बोलेंगे टैक्सेबल इनकम। ठीक है, बताइए किसी का डाउट हो जाएगा अब तो। ये ये भी हो गया, ये भी हो गया, सारे क्वेश्चन हमने कर लिए एक एक, इसमें लगा ही नहीं।
नहीं कर सकते कि जो इंक्रीज हो गया उन्होंने सिक्स परसेंट हम ईबीआईटी को इंक्रीज कर दें, फिर उसके ना financial leverage करके उसका फॉर्मूला निकाल के कितना मतलब परसेंट निकला वो निकाल सकते हैं।
कैसे बोल रहे हो, कौन से क्वेश्चन की बात कर रहे हो?
मैंने फोर्टीन ही किया है मैंने भी।
जो अभी करवाए हैं, अभी आ जाते हैं, ये था ना अभी।
जैसे इंक्रीज कर दिया उन्होंने कहा ईबीआईटी को इंक्रीज कर दिया,
एक मिनट एक मिनट, क्या इंक्रीज कौन सा है? Point one two three, first point.
first point
अब रुक जाओ, क्या इंक्रीज?
मैंने ईबीआईटी को इंक्रीज कर दिया सिक्स परसेंट।
मैंने भी कर दिया, मैंने भी कर दिया, आगे
हाँ, उसके बाद ना financial leverage का फॉर्मूला लगा के जो अमाउंट निकला बस वही करना था।
तो मैंने भी तो फिर ईबीआईटी को इंक्रीज ही क्यों किया? मैं तो ऐसे ही कर लूँ ना फिर। जब आप ये फॉर्मूला लगा रहे हो, ये वाला फॉर्मूला लगा रहे हो ना,
नहीं, मैं सिंपल जो आपने बताया ना
इस वाला।
ईबीआईटी अपॉन में ईबीटी,
तो ये जो ये
मैंने पहले एक मिनट एक मिनट रुक जाओ, पहले मैंने ईबीआईटी को इंक्रीज कर दिया, इसके बाद क्या बोल रहे हो?
इसके बाद मैंने जो आपने पहले फॉर्मूला बताया ना ईबीआईटी अपॉन में ईबीटी, वो वाला फॉर्मूला लगाकर मैंने financial leverage निकाल दिया न्यू वाले,
तो financial leverage ये रहा निकल गया, ये रहा न्यू वाले का निकाल लिया, ठीक है।
न्यू वाले का निकाल दिया, उसका मैं छोड़ दिया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में थे ना मैंने वैसे ही किया है, तो वो भी सही है या गलत?
तो वो तो आपने financial leverage निकाल के छोड़ा है, आपसे क्वेश्चन क्या पूछ रहे हैं?
ईपीएस निकाल
क्वेश्चन जो पूछा वो तो जवाब ही नहीं दिया। कहता है ये कि हमारा by what percentage change in taxable income, यानी ईपीएस में क्या चेंजेस आएगा ये बताओ, और आप उसे अगर financial leverage निकाल के छोड़ रहे हो तो आंसर तो किया ही नहीं, तो नंबर नहीं मिलेगा उसमें तो। हाँ तो भाई इसके सारे क्वेश्चंस हो गए। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, अगर मुझे प्रैक्टिकल मिलेगा तो प्रैक्टिकल मैं समझा देता हूँ आपको, होना तो चाहिए। कहाँ है, कहाँ है, हम्म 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 एफ एम, हाँ आ गया। अरे शिट, चलो अच्छा ही हुआ जो भी हुआ, इसी के बाद लग गया ये। भाई देखो पहले तो इसके होमवर्क दे दूं मैं, करा किसी ने ट्राई ये? आया आंसर इसका? आ गया आंसर? जिसका आंसर आ गया ना आप मेरे को एक पीडीएफ भेज देना, बच्चों को ना सॉल्यूशन भेज दूँ, क्योंकि इसका सॉल्यूशन तो मिलेंगे नहीं और मुझे करना पड़ेगा तो फिर पूरा ही करना पड़ेगा। इसका आ गया, ज्यादा क्वेश्चन तो है नहीं इसमें ना। इसका ये होमवर्क है, ये भी चलो करा था वैसे, ये
नहीं वही करेंगे।
दो ही करें, एक ये भी करना फिर। अभी जो करा है what the percentage increase decrease same ही है देखो, ठीक है ना। कहता है कंपनी का फोर लाख है, find out the degree of operating, what percentage EPS sales level increase by ten percent. EPS में क्या चेंजेस होगा अगर सेल्स इंक्रीज हो जाए टेन परसेंट। तो अब ईपीएस पूछ रहा है तो हम ईपीएस जो है हमारा कहाँ है, लास्ट वाला है, तो हम डिग्री ऑफ फाइनेंस ईपीएस यानी आप ईबीटी मान लो, वहां पे हम डीएफएल का, डीएफएल कह रहा हूँ, हाँ डीएफएल का फॉर्मूला लगा के हम कर सकते हैं, और बाकी आप पूरे डिटेल में भी कर सकते हो।
दिया पर इसमें दे रखा है इसमें कंपनी ने इशू किया फोर लाख
क्या दे रखा है
इसमें दे रखा है इक्विटी शेयर
लास्ट क्वेश्चन, सात क्वेश्चन है इसके। अरे इसमें इनकम स्टेटमेंट भी दे दी। इसमें बोल रहे थे, इसमें क्या बोल रहे हो बताओ।
इसमें तो ईपीएस निकालना पड़ेगा हमें
हाँ ईपीएस के लिए दे रखे हैं, what will be the EPS if sales is ten percent increase, तो निकालना पड़ेगा, ठीक है ना। ईपीएस पूछा है इसने तो आपको दूसरा टेबल भी बनाना पड़ेगा साथ वाला। इसके बाद हमारा है फाइव, तो इसको नीट एंड क्लीन करना है। इसके मैं सीधा ना सॉल्यूशन अपलोड कर दूंगा, अगर आप में से किसी का नहीं हुआ तो मैं बता दूंगा। New EBIT if sales increase forty percent, ये तो सिंपल सिंपल है, हो जाएगा। Sir EPS is equal to DCL into में परसेंटेज चेंज फॉर्मूला सही है।
हाँ ये लगा सकते हो ईपीएस में, लगा सकते हो बिल्कुल। तो आज की क्लास में तो देखो न्यू चैप्टर तो नहीं होगा स्टार्ट, अगली क्लास में चैप्टर स्टार्ट करेंगे दैट इज ईबीआईटी और ईपीएस एनालिसिस जो अगला चैप्टर है। तो यही चैप्टर टू बी कंटिन्यू होगा और मैं इस सभी के आंसर ना रिटर्न, हैंड रिटर्न में अपलोड कर दूंगा ताकि आपको दिक्कत ना हो कि भैया हुआ कैसे है नहीं हुआ है, ठीक है। तो आप करोगे सोल्यूशन मुझे दे देना, मैं इसको अपलोड मार दूंगा एक बार चेक करके। बाकी मेरे हिसाब से तो कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए जितने हमने क्वेश्चंस कर लिए। और टेन ईयर की मैंने क्वेश्चंस जो है अभी टेन ईयर आ जाएगा तो प्रैक्टिस कर लेना टेन ईयर का। हाँ क्वेश्चन पीडीएफ में डाल दूंगा मैं प्रॉपर। और टेन ईयर अभी आएगा, अभी तो आया नहीं है, अगस्त मान लो बारह तेरह अगस्त तक ही आ पाएगा टेन ईयर। तो जब टेन ईयर आएगा तो टेन ईयर के क्वेश्चन को प्रैक्टिस करोगे और उसकी पूरी पूरी वीडियो है, उसको वीडियो के अकॉर्डिंग आप करते जाओगे। तो आज की क्लास तो बस यही था कि कोई डाउट वगैरह निकले तो मैं कर दूं, तो सारे क्वेश्चन हो ही गए तो डाउट कैसे आएंगे। तो इसके सारे सारे जितने भी चैप्टर है ना उसके हम ऐसा करेंगे ना, सारे सारे क्वेश्चंस क्लास में ही करेंगे। जैसे कि कॉर्पोरेट के अंदर तो मजबूरी थी कि भाई सारे क्वेश्चंस करने बैठता तो चैप्टर ही नहीं होता, क्योंकि एक तो चैप्टर बड़े और दूसरे क्वेश्चंस भी ज़्यादा, तो टाइम लगता है। और इसके अंदर कॉन्सेप्ट एफएम के हर एक चैप्टर में दो दिन का कॉन्सेप्ट होता है, बाकी सारे क्वेश्चन खत्म। बस एक कैपिटल बजटिंग है जिसके अंदर कॉन्सेप्ट ज़्यादा बन जाते हैं, बाकी ऐसा कोई चैप्टर नहीं है जिसमें ज़्यादा कॉन्सेप्ट आपके बने। लेकिन हाँ कॉन्सेप्ट वो है जो सारे ट्रिकी हैं, समझ में आएंगे तभी कर पाओगे। आज की क्लास में आपने क्या नया सीखा कि भैया हमारा न्यू नेम किसका बताया था मैंने आज, और एक और पॉइंट लिख लो, मार्जिनल कॉस्ट वेरिएबल कॉस्ट को ही कहते हैं। कई बार आ जाता है कि मार्जिनल कॉस्ट दे दिया तो मार्जिनल कॉस्ट वेरिएबल कॉस्ट को ही कहते हैं।
ईबीआईटी को।